लोग सबच नौ की छोते चरण में कसरावद नगर में मद्दान केंद्रों पर मद्दाताओं में एक अलगी उत्साह देखने को मिल रहा है मद्दान करने के लिए सुबह से ही मद्दान केंद्र पर बड़ी संख्या में महिला पुरुष पहुँच गए सुबह से पानी ने दस्तक दी लेकिन मद्दाता मत्दान के लिए डटे रहे वहीं अभी दोपहर में तेज़ दूप ने भी रोधर रूप दिखाना चालू कर दिया है लेकिन मद्दाता लगातार मत्दान करते हुए नजर आ रहे हैं कसरावद नए बज स्टैंड पर आदर्श मत्दान केंदर क्रमांग 42 पर SDM अगरिम कुमार तहसल मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने भी अपना मत्दान किया उनके द्वारा पूरे निर्वाचन शेत्र में ज्यादा सु ज्यादा मत्दान करने का संदेश भी दिया गया और बताया गया कि सुबह 11 बजे तक 34.70 मत्दान पुर्ण हो चुका है वहाँ मौझूद मत्दान कर्मियों की टीम अलर्ट मोड पर नजर आई मैं आपके माध्यम से पहले तो यह सूचना देना चाहूँगा कि 11 बजे की रिपोर्ट अनुसार हमारे यह 34.70 मत्दान हो चुका है तो जैसा कि आपने क्वेस्टन स्कूछे थे कि क्या वविस्था हैं तो आप देख सकते हैं कि हर बूत के आसपास जो अशौर्ड मिनिमम फिसिलिटीज हैं जैसे कि शेड बना रखे हैं तो यह सारे 253 जो हमारे मत्दान के इंद्र पर हैं सब पर बना रखे हैं और मानिय के लेक्टर महोदे के निर्देश अनुसार भी बुलावा भ्यान किया गया था जिसमें हम प्रती एक मध्याता के पास जा जाके घर घर हमने परची बाटी थी और उनको इन्वाइट किया था मध्दान करने के लिए उसका एक रिजाल्ट यह है कि सुबह से ही हमारे यहां पूरे शेत्र में अर्ली वोटिंग में काफी लोग लाइन लगा रहे थे इन फाक्ट एक और अच्छी खबर जो मुझे आई थी जो मैं आपसे शेर करना चाहूंगा कि हमारी एक पोलिंग स्टेशन नंबर 182 है जहा कि आपने पूछा था शांति पूर्ण मदान चल रहा है बहुत उच्छा है वो भी देखने को मिल रहा है और पीसफुल पोल्स चल रहे हैं थोड़ा बहुत विरोध हुआ था कुछ लोग विरोध कर रहे थे टीम पहुच गई थी सब्साब और तेसलदा साब भी गए थे स हमारी पुलिस की टीम भी हर जगा सजाख है हमारी सेक्टर मेजिस्ट्रेट्स भी कंटिनुएस भ्रमंड कर रहे हैं तीनों तैसलदा नायपते साब भ्रमंड कर रहे हैं एकदम पीसफुल पोल्स चाहता हूं कि आज बहुत ही इंपोर्टन डेय है चुनाव का पर्व है कृ